सासमान मैंने अपनी बेटी को वहां से विदा करा करके अपने घर में लाई मेरी बेटी मांसिक रूप से बहुत ट्रस्थ हो गई थी, उन परिवार वालों ने अनर्गल रूप से दुस प्रचार कर रखा था बेटी के पรत अगेंस्ट हम लोगों ने अपने आप में एक फैसला लिया कि अपनी बेटी का सम्मान में कैसे वापिस लाओं साधी हुए आठ साल करीब हो एक दिन भी लोगों ने बेटी को चैन से रहने ने दिया बेटियों को बिसम परिस्तियों में अकेला न छोड़े उनका इतना साथ दे कि उनका मनोवल बढ़ा रहे हैं डाइवोर्स के फैसले के बाद तो बहुत तूट गए थी आत्मी क्रूप से मांसी क्रूप से टूट गए थी लेकिन मुझे बहुत लोगों ने प्रेड़ना दिया खासता और थे एंजियों से सम्मादित लोगों ने कुछ समाज के लोगों ने कि मुझे ऐसे कदम के और बढ़ना चाहिए जहां पर अपनी बेटी को मैं सम्मान दिला सकूँ और उन्हीं सब की मदद से सा सम्मान मैंने अपनी बेटी को वहां से विदा करा करके अपने घर में लाई उसकी बच्ची है मेरी बेटी है, वो अपने माता पिता के पास पहले की तरह ही वापिस आ गई और पूरे ही प्यार, सुरच्छा और सम्मान से मेरे साथ है मैं अपनी बेटी को पूरे सम्मान के साथ जैसे मैंने विदा किया था उसी सम्मान के साथ लाई दूसरा मुझे ये बोलना था कि आप लोग गेट खोलिए मेरी बेटी और मेरा कसूर बताईए लेकिन उन्हों ने गेट नहीं खोला मेरी बेटी का कोई भी बात नहीं बोली जो उन्होंने बहुत सारे से अनरगल बाते मेरी बेटी के प्रत बोली थी उन बातों को भी मैं जानना चाहती थी आप आईए मेरे सामने मेरे साथ दस लोग है उनके सामने बताईए मेरी बेटी की क्या गलती क्या कमी और मेरे उसके माता पिता की क्या गलती और क्या कमी है लेकिन इनों लोग बहुत बुलाने के बाद भी गेट नहीं खोले ना ही बार निकले तो मुझे अपने लोगों से बहुत ही सहरा सपोर्ट मिला संबल मिला और इस कारे के बाद लोग मुझे हिम्मत दे रहा है सरा रहा है मेरी बेटी मांसिक रूप से बहुत तरस्त हो गई ती उन परिवार वालोंने अनर्गल रूप से दुसप्रचार कर रखा था बेटी के प्रत उस दुसप्रचार के अगेंस्ट हम लोगोने अपने आप में एक फैसला लिया कि अपनी बेटी का सम्मान में कैसे वाफिस लाओ जब हम लोग किसी तरह से भी अपराधी नहीं है, हमारी बेटी कहीं भी अपराधी नहीं है, न वो बता पा रहे हैं। इस हुसले से तभी हम इसी प्रेड़ना से गई और उसी प्रेड़ना ने मुझे प्रेडित किया सम्मान के साथ अपनी बेटी को तभी लेकर आप आई मैं वो लोग गेट नहीं कोले बोल नहीं पाए कोई जवाब नहीं दे पाए बहे हमारे पास हमारे सब्समाज था उससे ज मत्क्रिया मेरे सपोर्ट में ही है सभी का कहना है कि माता पिता को ऐसे ही अपनी बेटी का साथ देना चाहिए हिम्मत देनी चाहिए और मेरी बेटी का भी ये कहना है कि मैं अपना ही लड़ाई नहीं लड़ रही हूँ मेरी जैसे अनेक बहने हैं जो इस संगर्ते जूज रह उनको इससे प्रेणा मिले वो हिम्मत के साथ सामने आए और विंती है कि उनके परिवार जन उनके माता पिता अपनी बेटियों का साथ दे बेटी को बिदा करने के बाद भी उसको कभी अकेला न छोड़े अनरगल रूप से उसका साथ न दे लेकिन उसको अकेला भी मत छोड़े उसके दुख और थंकट को समझे और उसका साथ दीजिए मेना सोचना ये था कि बिना किसी कारण के हमें अपनी समाजी पतिष्टा और मान सम्मान को भी ध्यान लखना था और साधी हुए आठ साल करीब हुए एक दिन भी लोगों ने बेटी को चैन से रहने नहीं दिया चार साल तक तो किवल इस प्रयास में बीत गए कि आप सुध जाएंगे अफसाधर जाएंगे अफसाधर जाएंगे लाकिन ऐसा कुछ हो नहीं पाया और फिर दुवजार और घर छोड़ के भी चला गया तो अब कुछ साथ रहने का तो कोई अच्छति बनते ही नहीं था जब ही नहीं तो किसके साथ रहें तो फिर इसके बाद लोगों इस ने कोट केस किया, फिर ओभी में बोमिनसल में ही गया कि वहां भी धीरे-धीरे केस चलेगा, तो हो सकता है, मेडियेशन में, कौंसलिंग में बाँन जा लेकिन जब इरादे गलत हो, मनसा नियत गलत हो, यही एक दिमाग में रहे, खुद उसके लड़के के और उसके कि अपने हर प्रयास में और लगबग चार साल का समय उसमें भी हमारा लग गया और बेटी ने इस दौरान जितना भी सहा है चुकि यह अरेंज मेरिश थी और इस मेरिश को मैंने लखनव से ही किया था धूम-धाम से किया था है कहली बेटी थी लेकिन वैसा कुछ हो नहीं पा कोड मेरिश की थी ना कोई लब मेरिश थी तो कोड की प्रकरिया अपनी अलग है इतलाक हो गया लेकिन हमने की थो अरैंज मेरी जै यहा है मेरी बेटी यहाँ से बहू बनके उस घर में गई और इस घर में जब बहू बनके गयी और वहां से अपनी बेटी को हम गाजे वाजे के साथ अपने पास फिर सुरच्छते आए अब वो मेरी जुम्मेदारी फिर बन गई और हम तो फिर उसी जगे खड़े हो गए कि इस उमर में मैं अपनी बेटी का ब्या करके और अच्छी तरह से सटेल करके और फिर मेरे लिए बोई पुजिशन आ गई तो ये मेरा मेसेज और दूसी चीज़ ये है कि लोगों ने बेटी के बिसे में अपने महले में लिस्ते दारों में बहुत उल्टी सीधी बाते फैला रखे थी कि लड़की ऐसी थी वही यहां से चली गई ये था वो था तो उसे भी मिझे दूर करना था मेरी भी प्रतिष्टा का प्रस्था था इसलिए मैंने ये कदम उठाया अब ये मेसेज मेरा के वल यह है कि बेटियों को बिसम परस्थियों में जब भी वो दूसरे के घर जाती है तो अकेली जाती है वहां उनको कि परिवार के कितने सारे लोग होते हैं कितने रिष्टे नए बनते हैं वहां पर वो अकेले उस चीज को देखती है कोई कुछ कह रहा कोई कुछ कह रहा किसी क्या मेंटल्टी है लेकिन हर जेगे ऐसा नहीं होता लेकिन ज्यादात होने लगा है तो मेरा मेसेज अब अन्य हमारे जैसे माता पिता के और बेटियों के पिताओं से ये है अपील कि बेटियों के बिसम परिस्थितियों में केला न छोड़ें उनका इतना साथ दें कि उनका मनोबल बढ़ा रहें और कल उनके सामने अगर कोई ऐसी समस्था है तो वो उसका पत्रोध कर सके माता पिता उनका मनोबल मनाएं और उनका साथ दें